चलिए आज की तो क्लास उसमें पावरपाइंट के बारे में हम थियोरी की क्लास लेंगे और थियोरी में कुछ जानकारी लेंगे कि हमें अंसर लिखना कैसे है कौन-कौन से टॉपिक जो है हमारे इंपोर्टेंट है सबसे पहले पावरपाइंट के बारे में इंटोड़क्श आउनलोड करना पड़ेगा अभी जो हम वर्क कर रहे हैं वो 2007 वर्जन पर वर्क कर रहे हैं लेटेस्ट वर्जन भी आ चुके हैं पाउरपांट का यूज आप इन एरिया पर करते हुए देख सकते हैं मैक्सिमम कई जगहों पर पाउरपांट का यूज किया जाता है लेकिन यह कुछ कॉमन एरिया जहां पर पाउरपांट को सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि किस-किस जगह पर powerpoint का यूज किया जाता है जैसे education, business, advertisement, animation बनाने के लिए, seminars में presentation देने के लिए, conference में presentation देने के लिए, ये कुछ common नाम है, इसके अलावा भी आप अपने मन से, क्योंकि powerpoint का यूज पर यूज किया जाता है, तो ये कुछ common points लिखे हुए हैं, और आप अपने इच्छा नुसर कुछ points इसमें जोड सकते हैं, कुछ points हटा सकते हैं। नेक्स्ट, हमने यहां पर देखा कि जब हम powerpoint open करते हैं, तो हमारी तो screen आती है, वो कुछ इस तरीके से दिखती है, इस screen के बारे में भी हम जान चुके हैं, कि किनारे में office button होते हैं, यहां पर कुछ आपका tabs दिये होते हैं, और यह आपकी title वार होती है, इस tab के लिए ribbons हो option होते हैं, बीच पे यहां पर slides दिखाई जाती है, MS powerpoint का use presentation बनाने के लिए किया जाता है, और एक presentation के अंदर multiple slides होती है, और हर slide में objects होते हैं, और उन में हम animation या transition अपलाई कर सकते हैं, clear है, आगे देखते हैं यहां पर, यह एक important question है, जो या important point वो लेंगे, जो MS powerpoint में ही हो होता है, क्योंकि कभी-कभी presentation दिखाते समय, presentation को effective बनाने के लिए हमें कोई sound clip या video clip को present करना होता है, तो Microsoft powerpoint यह facility देता है कि अपने slide में ही आप sound और video clip को attach कर सकें या add कर सकें, तो यह facility आपको word और excel में नहीं है, तो यह एक additional facility है, जो word और excel से हट कर है, इसलिए इस topic को question में पूछा जाता है, कि sound और video को कैसे insert किया जाए, और इसका step बिल्कुल ही simple है, कि presentation जब आप open करेंगे, उसमें आपको options दिये जाते हैं, insert tab में आपको option मिलता है, sound and video clip को add करने का, तो जैसे आप यहां पर देख रहे हैं कि मैंने presentation open क जाते हैं, और यहां पर अगर मुझे कुछ video clip एड़ करना है, तो insert में जाएंगे, यहां पर यह दो option additional है, जो word और excel में नहीं होते हैं, तो अगर आपको movie clip छोटी सी add करनी है, तो movie clip file के द्वारा आप यहां पर कोई clip add कर सकते हैं, और यहां पर इसको play option में आप automatically कर देंगे, तो वो जब slide आएगी, तो automatic वो play हो जाएगा, इसकी size, movie की जो height और width है, या screen size है, वो भी आप set कर सकते हैं, जब आप slide शो करेंगे, तो वो movie clip यहां पर play हो जाएगी, automatic, और साथी साथ यहां पर animation भी चलता राएगा, तो साथ सा आप यहां पर देख रहे होंगे कि sound और movie clip जो है, वो भी play हो रही है, तो इस तरीके से यह जो topic है, जिसमें आपने अभी देखा कि sound और movie clip को कैसे insert करना है, यह question पूछा जाता है exam में, और इसका यह notes दिये हुआ है कि steps कैसे add करेंगे, insert tab में जाएंगे, insert tab में जाने के जो मैंने अभी करके दिखाया, उसको step by step लिखा हुआ है, और यह चोटा सा diagram है, जो हमने अभी देखा, जिसमें हमने इसको focus किया था अभी insert में, यह वाले area को diagram बना करके दिखा दिया गया है, sound from file और यह सब, कुछ steps आपको बढ़ाने हैं, तो यहां पर लिख सकते हैं कि क कौन कौन सी sound file, कौन कौन सी video files को जड़ा अच्छे सी support कर सा है, clear है, तो कुछ sound और video files के format यहां पर दिये हुए हैं, और इनके और भी format हैं, आप अपने इच्छनु सारे इसमें कुछ format जोड़ सकते हैं, कुछ format को हटा सकते हैं, आगला जो important point है वो है animation, animation जो है आपको custom animation के नाम से भी दिखेगा और यह animation के एक tab है, animation जो होता है, वो किसी object पर लगाया जाता है, custom animation पर क्लिक करने पर यहां पर आप देख रहे हैं कि effect आपको देखने के लिए मिलेगा, और कई type के effect है, यह 4-5 effect के नाम आप याद रखी है, जैसे entrance, emphasis, exit, motion path और video clip, movie clip, clear है, तो यह जो animation है, इसका जो आप notes हैं पर देख पा रहे होंगे, कि animation के बारे में कुछ जानकारिया दी हुई है, और animation होता क्या है, actually animation किसी object की position, color, size, और उनके axis में कोई भी changes, run time पर होता है, तो इसको animation बोलते हैं, जो attractive होता है, और हमारे presentation को ज्यादा attractive बनाता है, ताकि ज्यादा से ज् लोग हमारे presentation को देखें, बोर ना हो, तो हमारे presentation को ज्यादा से ज्यादा लोग सुनें, इसलिए presentation attractive होना चाहिए, और attractive बनाने के लिए animation का यूज़ आप कर सकते हैं, कुछ built-in animation यहाँ पर दिये हुए हैं, जैसे entrance infection भी मैंने आपको बताया कि, यह जो animation थे, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, entrance का मतलब बता है, कोई object जो है, screen के बाहर से enter करेगा, तो इसका यह icon भी देख सकते हैं, कि बाहर से वो move करता हुआ, अंदर आ रहा है, यह ची entrance effect लगा के दिखाता हूँ, मैं आपको एक aeroplane बनाया, और entrance effect लगाते हैं, इसको मैंने पहले select कर लिया, aeroplane को, और यह देखिए entrance effect में आया है, तो fly in करेंगे, देखिए, तो यह सारे effect वो हैं, जो screen के बाहर से आते हैं, fly in करेंगे, तो अपने आप देखिए वो, बाहर से enter करेंगे, इसके बाहर से enter करने के लिए effect हैं, और कुछ effect के नाम यहां दिये हुए हैं, और more effect में जाएंगे तो और भी बहुत सारे effect में लेंगे, इसके बाद आप देख पा रहे हैं, कि emphasis में इसमें किसी चीच पर अगर highlight करना है, जैसे grow करना है आपको, उसको highlight करने के जोड़ देगा, यह तीन object हैं, तो इसको focus कर रहा है, जोड़ देके बता रहा है कि यहां पर इसको आप देखिए, ठीके, इसी तरीके से exit effect जो होता है, वो fly out करता हूँ, देखिए, क्या होगा, यह बाहर चला जाएगा, तीन effect मैंने लगाया और जब तीनों को यहां से मैं प्ले करूँगा, तो देखेंगे आपकी पहले, यह वीडियो प्लिप को मैं इठा देते हैं, यह प्ले हो जा रहा है, तो देखिए, यहां पर जब मैं इस effect को प्ले कर रहा हूँ, तो पहले enter किया, grow किया, और उसके बद बाहर चला गया, तीन effect एक साथ यहां पर work किये, त इसको अपने practically करके भी देखा होगा, तो यह एनिमेशन कुछ, यहां पर points बहुत important होते हैं, points और यह जो diagram बना है, शुटर शुटर इनका बहुत simple सा मीनिंग है, बिलकुल असानी से बना सकते हैं, और याद भी रख सकते हैं, नाम से ही यहां पर clear हो जा रहा है कि entrance को represent कर र fly out, fly out, fly out जो है, वो entrance में नहीं होगा, गलती से लिखा गया है, तो यहां पर जो यह नाम list लिखे हैं, आसे 4-5 नाम आपको याद रखने हैं, बस यह जो important point होते हैं, वो यह ही है, कि आपको 4-5 entrance में, इसे अब यह fly in हो गया, plus हो गया, raise up हो गया, wipe हो गया, यह 4-5 नाम आप खुझ भी देखके लिख सकते हैं, पर एकाद नाम mistakes गलती होई है, गलती से लिखा गया है, वैसे ही emphasis effect में, spin, grow और यह सारी चीजे को देख सकते हैं, exit में देख सकते हैं, fly out, यह सारी चीजे दी होई है, तो यह जो लिखा हुआ पार्ट है, वो कुछ भी नहीं है, बलकि य सारे नामें, कम से कम 30 नाम होंगे, उस में से 3-4 नाम आपको जो common, common जो आपको याद रह सकें, जो भी नाम आपको याद रह सकें, जो भी नाम आपको याद रह सकें, उन 4-5 नामों को आपको याद कर लेना है, कोई ज़रूरी नहीं है, जैसे यह circle नाम को याद कर सकता है, तो इस टेप के नाव आपको चार-पांच याद रख लेने हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि यह एनिमेशन के बारे में दिया है अब इस टेप्स एनिमेशन को एड करने के स्टेप्स क्या-क्या है सबसे पहला इस टेप आप अपनी स्लाइट को प्रिपेर करिए और एक आपजेक्ट को सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पर दिया हुआ है सेलेक्ट एन आपजेक्ट कोई आपजेक्ट जैसे अपने क्लिप आर्ट बनाया या कुछ और बनाया उसको सेलेक्ट कर लीजिए पेपर चेक करने वाले को यह कस्टम एनिमेशन लिखा हुआ दिखेगा तो वो समझ जाएगा कि आपने सही पॉइंट को पकड़ के लिखा है क्लिर यह कस्टम एनिमेशन पर जैनगे आप ऊसके बाद आपको एड ऑडि पर जाना है और एडि पर जाने के पाद आप अपन Gore जो वी एफेक्ट जो वी आपको लगता है जैसे entrance, motion path वगेरा उसको apply कर देना है, apply करने के बाद आप उसको play button से play करके देख सकते हैं, उसका preview कैसा दिखेगा हो, clear, इस सारे steps हैं, आपने अगर किया है, animation एक अदबर करके देखे हैं आप, तो बिल्कुल यह आसानी से यह चीज आप समझ सकते हैं, और बिल्कुल आसानी से इसको लिख भी सकते हैं, साथी साथ, animation में कुछ settings होती हैं, जैसे यह कुछ settings हैं, इनको आप change कर सकते हैं, अपनी इच्छा नुसार, जैसे इन settings को हम यहाँ पर देख सकते हैं, कि animation अपलाई करने के बाद, हमको यहाँ पर कुछ setting दिखाई देती हैं, इसी हर animation में यहाँ पर एक start वाली setting होती है कि animation कब start होगा और इसमें तीन option है after previous with previous और on click by default on click रहता है यानि click करने पर ही play होता है with previous करेंगे तो previous animation के साथ साथ दो दो तीन तीन चीजे एक साथ play होगी और after animation मतलब after previous का मतलब होता है कि previous वर animation जैसे ही खतम होगा वो automatic चालो हो जाएगा तो यह setting है modify करने के लिए start position और direction है कहां से आपको enter करना है bottom से left से तॉप set कर सकते हैं कि भी bottom से अभी जैसे मैं इसको play करूंगा तो आप यहां देखेंगे कि यह bottom से एंटर कर रहा है क्लियर है तो यहां पर आप change कर सकते हैं कि यह right से एंटर करें देखेंगे आप चेंज कर सकते हैं यह left से एंटर करें ठीक है तो यह setting है direction की यह setting होती है speed की आप इसकी speed slow fast very fast कर सकते हैं तो उनके बारे में भी यह point to point लिखा गया है कुछ settings है जिसको आप set कर सकते हैं तो यह चोटा सा एक ऐसा diagram बना दिया गया है और यह बिल्कुल सेंब भी diagram है जो आप यहां पर देख पा रहे हैं यह वाला यह वाला एरिया को जो है cover करके बनाए गया है इस subject में आपको points याद रखने हैं यह सारे points जो हैं वो याद रखने हैं और यह points automatic याद हो जाते हैं अगर आप practical कर रहे हैं आपका हाथ practical में बैठा हुआ है तो points अपने आप याद हो जाते हैं यहाँ पर एक car वाला animation इस तरीके से करके दिखाया गया हाला कि paper में animation करके तो नहीं दिखा सकते बट movement को यहाँ पर arrow दिखा करके show किया गया है अगला point जो था हमारा वो है slide transition आपको पता है दो slide जब change होती है तो उनके बीच में जो animation होता है उसे slide transition कहते हैं और यह slide transition का जो option है वो आपके animation part में ही होता है यहाँ पर देखिए कुछ slide transition के नाम में यहाँ पर दिये हुए है slide transition की भी settings होती है जैसे इसकी speed सभी slides में apply करना है कि नहीं साथ-साथ में आपको sound भी play करना है क्या कुछ mouse click पे करना है कि automatic करना है यह सारी settings होती है और इसमे slide transition की कुछ नाम आप याद रखिए जब किसी भी transition के उपर आप अपना mouse का pointer ले जाएंगे तो उसका नाम दिखाता है जैसे dissolve यहाँ पर नाम दिखा रहा है clear है कुछ category बनाई हुई है जैसे wipe तो wipe के अंदर wipe down left right और काफी सारे options आप यहाँ पर देख पा रहे है तो slide transition को आप यहाँ पर with preview भी देख सकते हैं ज इसा preview करके भी अब देख सकते हैं थोड़ा सा practically आपको इसको बैठना पड़ेगा और सारी चीजों को करकर के देखेंगे तो आपको बिल्कुल असानी से समझ में आ जाएगा कि यह लिखा क्या हुआ है अब आप देखिए यहाँ पर आपको fade, wipe, push, cover यह सब चीजे दिख र आप तो यह था हमारा slide transition उसके फिर steps हर चीज के लिए देखिए 2-3 point एकुसी भी चीज को लिखना है तो पहला तो उनके चोटे-चोटे points उसमें क्या-क्या options हैं फिर उसके क्या steps हैं उसका चोटा सा डाइग्राम उसका क्या-क्या setting है और कहां-कहां use होता है यह 4-5 point को आप कुछ चीजें आप setting कर सकते हैं speed, sound, apply, all अभी मैंने आपको दिखाया और एक चोटा सा डाइग्राम इतना थोड़ा इतना लेंदी नहीं बनाएंगे तो भी चल जागा यहां पर यह fade और यह सब लिखके दिखा दिये गया है इस अब देखते साथी समझ में आ जाता है कि आ अगला जो topic था हमारा वो है rehearse timing, rehearse timing के बारे में भी आपको मैं बता दूं कि अगर आप अपनी slide को prepare कर चुके हैं और slide जो है play होती है तब उसे हमें click करके play करना होता है यानि कि अगला animation या अगला object या अगली slide तब ही आती है जब हम उस पे click करते हैं जब तक हम कोई speech दे हैं तब तक वही slide जो है हमारी बनी रहती है तब हमारी speech खतम होती है तब हम उसको next slide में करते हैं उस समय वो जो slide है आपकी अगली slide में जाती है लेकिन अगर हम को एकी speech बार बार देनी है तो कोई भी परसन एकी speech को बार बार नहीं बोल पाता और exactly उतना नहीं presentation के जो quality है ध जाती है और उसको record कर लिया जाता है audio के रूप में और उस audio के साथ साथ time set कर दिया जाता है rehearsal की एक परकार से यानि की एक person बैठता है वो अपनी audio recording start कर देता है और rehearsal करता है और एक बार पूरा प्ले करता है वो बुलते जाता है और time को क्लिक करके change करते जाता है वो timing यानि क वह एक बार प्ले होता है वह पूरा का पूरा पूरा स्लाइड में विध ऑडियो एन टाइमिंग पूरा रिकॉर्ड हो जाता है इसको डिहास टाइमिंग आपशन से किया जाता है नेक्सट जब डिहास टाइमिंग हम कर लेते ह। तो तो एक ही चीज़े कई बार उसमें प्ले होते रहती है और एक परसन को कई बार यहां पर प्रेजेंटेशन देने की ज़रुवर नहीं पड़ती है तो यह हमारा जो हमारी महनत है उसको काम करता है तो इनकी स्टेप्स है रिहर्स टाइमिंग को हम कैसे अपलाई करेंगे और यह कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट्स थे जो हमने देखा था अब जैसे मैंने यही एनिमेशन लगाया और इसको जब मैं प्ले करूंगा तो यह रुका हुआ है जब कर लगाना चाहूं तो और में यहां पर स्क्रीर शो में जाओंगा मेरे पस रिहर्स टाइंट पर जाते ही हैं पर ऑप है और यह जिए बॉतल सेंटकी स्लाइब semi आप 2 और 10 सजय आपने बनाया है और आप यसको सेवन करना चाहते हैं की यह एस आपकी टाइमिंग सेव हो चुकी है और आप सेट अप शो में जाएए लूप कर दीजिए लूप मतलब वो बंद नहीं हो चलता रहेगा अगर अगर मैंने साउंड टीस एसमें प्ले होते हैंगी आपने अन्योप सब्सक्राइब देंधे दिन मच्छा कई और आप जोड़ एकाल के घ्रम दू Meansš remaining वीद आ चीजिए 42 भी आसा जया शब्ला-धा यίक्या और प्लिक्लिक आऽ कर रहा हो जाएगी कि उस तरहीं एड़िजमेंट जो है डिस्पले होते रहती है बार-बार उसके उसको प्ले करने के लिए कोई परसन वहां नहीं बैठा होता है बलकि इसी तरीके का रिहर्स टाइमिंग सेट कर दिया जाता है और वो एनिमेशन बार-बार-बार-बार रिपीट होते रहता है आटोमेटिक र से यार करते हैं तो रिहर्स टाइमिंग बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि आपने स्पीज बोलते समय थोड़ा सा समय ले लिया या जल्दी बोल दिये तो जो कंप्यूटर का जो स्लाइड है वो अपने टाइम पर ही प्ले होगा और आपका जो स्लाइड का जो चेंज का सब्सक्राइब करने के लिए किया जाता है कि तुछ और ऑप्शन्स इसमें आपको देखने के लिए मिल सकते हैं एक आदा ऑप्शन और पूछा जाता है जैसे आपको यहां पर व्यू टैब में जाएंगे तो by not master होता है handouts होते हैं and slide master होता है इनको सबसे पहले हम समझ लेते हैं क्रोभी हम समझे लेते हैं कि handouts क्या होते हैं जब भी हम प्रेंटेशन् में multiple slides हो सकती हैं और runtime पर कभी-कभी हम भूल सकते हैं कि चौते नमबर की slide क्या थी यह इसके बाद हमको क्या बोलना है पॉसिबल है बूलना तो इसके लिए handouts निकाले जाते हैं handouts में slide की छोटी-छोटी preview एक page में निकाली जाती है और यह हमारे पास with on paper होती है print के form में होती है और हम अपने dice पर इसको रख सकते हैं तो यहां पर हम एक pane से टिक करते जाते हैं कि यह slide अब display हो गई है यह side display हो गई है अभी मैं इस slide पर speech दे रहा हूं तो मुझे पता है अगली slide क्या होगी यहां पर मैं देख सकता हूं तो अगली slide को की speech देने के लिए मैं ready रहता हूं तो इस तरीके से कोई किसी scene के आगे-आगे हम चल सकते हैं अपने presentation को effective बना सकते हैं यह handouts होता है और handouts का वही प्रिंट के लिए हैं पर बाइटिंग होती है कि portrait निकलना है कि लेंड्सकेप निकालना है और इस कितनी पीजिस निकालना है एक पीज में छह चार नौ कि अग्ट कि अग्ट